महाकाल कहते हैं नहो दास तु मेरे लाल मैं तेरे साथ हूँ सामने नहीं तेरे आस बास सूँ बलकों को बंद कर और धिल से याद कर मैं कही और नहीं बलकी तेरे विश्वास में हूँ हर हर महादेव दोस्तों दोस्तों ये पंक्तिया सिर्फ कुछ चंद पंक्तिया नहीं है बलकि ये एक अडूट आस्ता है धर्म से संबनित अक्सर ये सवाल पुश जाता है कि क्या आपने भगवान को देखा है और अक्सर कुछ-कुछ लोग इसका हिच किचाते हुए जवाद देते हैं हाँ हमने भगवान को देखा है और अक्सर सामने वाला हस कर चले जाता होगा लेकिन दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप भी कहेंगे हाँ मैंने सच मुच भगवान शिव को देखा है जी हाँ आपने सही सुना आज आप ही अपने आखों से देखेंगे भगवान शिव को और दोस्तों ये कोई बनी बुनाई पाते नहीं है बलकी हकीकत है कि आखिर कल्यूग में कैसे भगवान शिव ने सोयम का अस्तितु दिखाया कैसे सभी नास्तिकों को भगवान शिव ने आस्तिक बना दिया इस वीडियो को देखने के बाद जो भी भगवान शिव को नहीं मानता यानिय भगवानों को नहीं मानता वो भी भगवान के चमतकार को देखकर आज नत्मस तक हो जाएगा क्योंकि दोस्तों ये कोई मामूली वीडियो नहीं है इस वीडियो में आप देखेंगे कि साक्षात कैसे भगवान शिव ने कल्यूग में अपने दर्शन देकर भगतों को हैरान होने पर मचपूर कर दिया और दोस्तों मैं दावे के साथ कहता हूँ कि इस वीडियो को आप लगतार बार बार देखेंगे लेकिन इस वीडियो को दिखाने से पहले हम चाहतें कि आप सच्ची श्रदा से एक बार हर हर महादेव का कमेन्ट जरूर करें ताकि आपकी आत्मा का भी परमात्मा से मिलन हो सकी। शायद यह उसकी किस्मत में लिखा था कि वह आज साक्षात भगवान शिव के दर्शन करने जा रहा था। इस दुनिया में एक ऐसी शक्ती भी है जो हम सब को देख रही है। यह सिर्फ किससे कहानियों में नहीं बलकि हकीकत में हैं जिसे हमने भगवान का नाम दिया है। दोस्तों एक बार फिर यह वीडियो देखिए कि किस तरह से कार्ड सवारक ने यह वीडियो बनाना शुरू किया। उसे शायद यह मालूम भी नहीं था कि आज उसके भाग घुलने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से चारो तरफ सिर्फ और सिर्फ अंधिकार ही नजर आ रहा है। और तभी अचानक आस्मान से बिजली कड़कती है। और उस बिजली में दिखाई देती है भागवान शिव की आकरती। आप भी दोस्तों अपनी आखों से भागवान शिव के इस चमतकार कु देख सकते हैं। अब आप दोस्तों इसे मात्र, इक्तिवाक समझें या फिर भागवान का चमतकार… परंतु महादेव शिव के भक्तो इसे चमतकार ही मानते हैं। चुकि वैक्यानिक द्रिष्टी कोण से यह मुम्कीन ही नहीं है। कि कभी बिजली भी हू बहू भगवान शिव की आकृती कैसे बना सकती है। आपने अक्सर बच्पन से देखा होगा कि जब बिजली आश्मान में कड़कती हैं तब वहें टेडी मेडी आकृतिया लेती हैं। लेकिन आखिर कैसे संबव है कि बिजली पूरी की पूरी हू बहू भगवान शिव की आकृती बनाना ले। वीडियो में साफ साफ भगवान शिव अपनी जटा फैलाए पैठी हुई मुद्रा में आपको दिख रहे होंगे। चलिए दोस्तों एक बार फिर भगवान शिव के शमतकार को देखते हैं। आशा करता हूँ यह खास वीडियो देखने के बाद आपको भी भगवान शिव की शक्ती पर यकीन हो चुका कमेंट बॉक्स में आप अवश्य लिखिएगा। वैसे किसी ने सच ही कहा है कि कणण में भोले नार आपका हिवास है। हर भक्त के लिए आप और हर भक्त आपके लिए खास है। आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं ये भी कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और इसे ज्यादा से ज्यादा शेर करे साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूले धन्यवाद